नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नेक्स्ट न्यूज नाइन भारत सरकार ने टिक टॉक ब्यूटी प्लस साइन जैसे पॉपलर एप्स सही टोटल 59 एप्स को इंडिया में बैंड कर दिया है इन चाइनीज एप्स के सरवर भारत से बाहर मौझूद से जिससे चाइना हमारा डाटा कभी भी चुरा सकता था इससे भारत की सुरक्षा पर भी खत्रा था इससे पहले भी भारत सुरक्षा कर्मियों ने 53 एप्स को बंद करने के लिए केंद्रे सरकार से अपील की थी क्योंकि इंडिया में 13-14 साल के बच्चे भी इन एप्स को यूज़ करते थे उनका पड़ाई से ध्यान हटकर इन एप्स की तरफ ज़्यादा जा रहा था जिससे वे सारा दिन मुबाइल में लगे रहते थे ये एप्स भारत को अंदरी ही अंदर खोखला बना रही है जिससे इंडिया की तरफ की पीछे जा रही है भारत की लगब 80% लोग इन एप्स का यूज़ करते थे ये सारे एप्स चाइना में बने हैं वहां के लोग इन एप्स का यूज़ नहीं करते हैं TikTok, WhatsApp जैसे popular apps भी वहां के लोग यूज नहीं करते हैं, वे अपने ही apps यूज करते हैं, जिससे उनका data चाइना में ही रहता है, इस तरह चाइना भारत को धीरे ही धीरे खोखला बना रहा है, भारत सरकार ने 59 apps को बैन करके चाइना को एक करारा जवाब दिया है, अगर ये वीड करें, सब्सक्राइब करें और लाइकन दवा दें